नैतिकता क्या होता है? प्रिय मित्रों, अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए। दया, प्रेम, सत्य, अहिंसा आदि Naitik niyam हैं। इन नियमों का प्रचार करना अर्थात दया, प्रेम, सत्य, अहिंसा और ईमानदारी को अपनाना और पालन करना नैतिकता कहलाता है। यह नैतिकता का नियम उचित, अनुचित और अच्छा बुरा से संबंधित है। इसके अलावा शिक्षा का विकास के चलते नैतिकता का महत्व बढ़ गया है। नैतिकता सामाजिक नियंत्रण में किस प्रकार से योगदान देता है? शिक्षा के विकास के चलते, वैज्ञानिक विधि के विकास के चलते धर्म का महत्व घट गया है, लेकिन नैतिक नियमों का महत्व बना हुआ है, क्योंकि Naitik niyam उचित या अनुचित और अच्छा बुरा से संबंधित है। समाज के लोग जब उचित बात या अच्छे व्यवहार को प्रधानता देते हैं तो इससे समाज नियंत्रण में रहता है। दया, प्रेम, सत्य, अहिंसा आदि Naitik niyam है। इन नियमों का प्रचार करना नैतिकता का प्रचार करना है। समाज को नैतिकता का पाठ पढ़ाकर नियंत्रण का काम किया जा सकता है। समाज के सभी लोग एक समान मानसिक स्तर वाले नहीं होते हैं, इसलिए समाज के सभी लोग Naitik niyam का पालन करते हैं। प्रिय मित्रों, अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए।